नमस्कार। इन दो को कभी अपने अंदर मत रखना, ये आपके अंदर रहेगी ना तो आपके अंदर जहर पैदा करेगी और धीरे धीरे आपको अंदर ही अंदर खत्म करती रहेगी और आपको पता ही नहीं चलेगा। और आप धीरे धीरे ऐसे हो जाओगे, बिल्कुल पतले दुबले हो जाओगे। और एक टाइम ऐसा आएगा, हो सकता है कि ये आपको मानसिक रोगी भी बना दे। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि खाना अगर दो दिन से ज्यादा पेट में रह जाए ना तो जहर बन जाता है। पानी अगर चार घंटे अगर अपने शरीर में रह जाए ना तो वो भी जहर बन जाता है। और आप सांसें लेते हो ना, आप सांसें लेते हो और इसको बाहर मत निकालो तो आपका दम घुटने लगता है। तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि इसी प्रकार अगर आप गुस्सा करते हो, अगर आप ईर्ष्या करते हो, ये दोनों चीजें आप करते हो ना, तो ये आपके अंदर पॉइजन का काम करेगी, जहर का काम करेगी। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि गुस्सा आप दूसरों पे करते हो, अपने आप पे नहीं करते हो, दूसरों पे करते हो। आप देखते हो कि दूसरों का नुकसान हो रहा है, लेकिन गुस्सा एक ऐसी चीज है ना, आप करते तो दूसरों पे हो, लेकिन नुकसान आपका होता है। गुस्से का उल्टा रिएक्शन होता है, दूसरों का इतना कुछ नहीं जाता है, आपका जाता है। बस आपके माइंड में वही बात घूमती रहती, वही बात घूमती रहती और आपका टाइम वेस्ट होता है और आपके बार बार आपके दिमाग में वही बात आती रहती है और वही गुस्सा आपके खून को जलाते रहता है। तो भगवान श्री कृष्ण कहते कि गुस्सा कभी मत करना। गुस्सा एक ऐसी चीज है ना जो आपके शरीर में धीरे धीरे एक जहर पैदा करती है और हो सके अगर उसको आपने लंबे समय तक रखा ना तो आपको मानसिक रोगी भी बना सकती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि गुस्सा करना हो तो खुद पे करिए। आप कोई गलती करते हो तो खुद पे गुस्सा करते हो? नहीं करते हो। खुद को क्या कहते हो? अरे यार कोई बात नहीं, गलती हुई यार, आगे ध्यान रखें। और वही गलती अगर कोई दूसरा करता है तो आप उसको दस बार सुनाते हो और दस बार गुस्सा करते हो। ऐसा क्यों? अगर आप दस बार गुस्सा कर रहे हो ना तो दस बार आप अपने आप के शरीर को जला रहे हो। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि गुस्सा करना तो खुद पर करना, खुद पर करना कि हाँ मुझे ये बुरी आदतें खत्म करनी है, मुझे अपने आप में सुधार लाना है। जो गुस्सा खुद पे करता है ना वो अपने आप को सुधार लेता है। तो ध्यान रखना, लोगों पर गुस्सा करना बंद कर देना, वरना उनका कुछ नहीं जाएगा, आपका ही दिमाग उल्टा खराब होगा। सेकंड, ईर्ष्या, जलन, जलन की भावना मत रखना। कोई आपसे आगे बढ़ रहा है, कोई आपसे अच्छा कार्य कर रहा है और कोई बिजनेस में टॉप कर रहा है तो आप उससे जलन की भावना मत रखना। आप जलोगे, अंदर ही अंदर जलते रहोगे, अंदर ही अंदर अपने खून को जलाते रहोगे और अंदर ही अंदर उसको देख के आप मरते रहोगे।
ईर्ष्या क्यों करनी है? करनी है तो उससे प्रतिस्पर्धा करिए, कंपटीशन करिए ना कि आज वो उस लेवल पर पहुंचा है तो मैं भी उस लेवल पर पहुंचूंगा। उसके जितनी मेहनत करिए, वो जो मेहनत कर रहा है आप उससे डबल मेहनत करिए, तो ये तो होती है कोई बात। वरना वो आपसे आगे है तो आप उससे जलते रहोगे, मेहनत करोगे नहीं, बैठे बैठे बस जलते रहोगे, अपने शरीर को जलाते रहोगे, अपने आप को जलाते रहोगे। और एक टाइम ऐसा भी आएगा उसको देखोगे और आपका माइंड खराब होगा, आप डिस्टर्ब हो सकते हो और आपका मानसिक संतुलन भी बिगड़ सकता है। तो ध्यान रखना, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि ईर्ष्या और गुस्सा ये कभी मत करना, यह आपके शरीर में पॉइजन का काम करती है और ये धीरे धीरे आपके शरीर को जलाती रहती है।